शेमा धुम्रेमेडीस में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि घर में जब कोई महमान आए तो उन्हें शीतल जल देने से क्या फाइदा होता है ऐसे भी हमारे सास्त में ये कि अतितु देवु भव तो ये एक आदत है जब भी कोई महमान है आपने उन्हें शीतल जल दिया लिकिर ये हमारी आदत है तो हमारी आदतों का समंध हमारे बविश्य और हमें प्राप्ठ होने वाले सुप्तुक से भी है आदते ये बता देते हैं कि हमारी सूच कैसी है हमारा सुभाव कैसा है इसलिए आदतों को वेक्तितु का दरपन का आजाता है गरनतों में कुछ सामान आदते ऐसी बताएगी जो शुब है और कुछ जो आदते हैं वो शुब है उसी में से एक आदित है कि अगर कोई महमान तो आप उन्हें शीतल जल दीजिए, इसके क्या फाइदे होते हैं बेनेफिट्स में आपको बताने जा रहा हूँ, यह दि हमारे घर में कोई महमान आये, तो उनके घर में प्रवेश करते ही, आप शीतल जल उनके सामने पेश कर दीजिए, आपके इस आदत से राहू के दोश के दूर होते हैं, काल सर्प दोश हो, या राहू से समझित अनकोई दोश हो, तो इस आदत से कई शुगफल प्राप्त होते हैं, तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंड दीशे, धन्यवाद.